यह रामलला की जलत यह वो विग्रै जो अब पूरी तरीके से जीवन तो हो चुका है परान प्रतिश्चा के बाद माना जाता है वो शक्ती विराजमान हो जाती है और उनके सामने खड़े हैं भारत के प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी और इसे के साथ ही उनका वो ग्यारे दि का कठिन एकादश व्रत भी आज पून हुआ वो संकल्प भी पून हुआ एक वो तस्वीर थी जब राम लला टेंट में थे और आज जो देश के प्रधार मंत्री है नरेंद्र मोदी उस वक्त वो प्रचारक हुआ करते थे वहाँ पहुंचे थे दूसरी तरफ खड़े हैं मु जो प्रतिमा बहुत दिनों से चर्चा में थी आज पूर्ण साजोर्श रिंगार के साथ कोई दुनिया के सामने है और उस वक्त वहाँ पर शेहनाई बजाई जा रही है और उस शेहनाई में दो धूम चल रही है उसके बोल है पायो जी मैंने राम रतन धन पायो जो लोग चीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं प्रान पतिष्ठा जो लोग बहां उपस्तित हैं देखिए किस तरह हाथ जोड़कर खड़े हैं सभी जब बात मर्यादा पुरुशोत्तम श्री राम की होती है जब बात सर्व शक्तिमान और इश्वर की होती है तो उनके सामने सभी नतमस तक होते हैं भक्ति भाव और श्रधा भाव में अपना सर जुकाते हैं शीष नवाते हैं प्रधान मंत्री मोदी अपसे थोड़ी देर पहले आपने तस्वीर देखी होगी जब हातों में छत्र लेकर वो आये थे गर्ग्रे में पूजा संपन हुई अनुष्ठान पूरा प्रान पतिष्ठित हो गए और अब आप ये लाइफ तस्वीर वहां से देख रहे हैं और जितने लोग टीवी स्क्रीन पर बैट कर ये प्रान पतिष्ठा देख रहे हैं उनके लिए भी खुद नधान मंत्री मोदी अपील कर चुके हैं कि आप भी घर में ऐसा कर सकते हैं जिस वक्त ये प्रान पतिष्ठा चल रही है उस वक्त आप अपने घर में श्री राम नाम जब सकते हैं और इतना ही नहीं आप भी भोग लगा सकते हैं प्रान पतिष्ठा के बाद भदवान को भोग लगाया जाता है और श्री राम की जब बात आती है तो कहा जाता है कि उ आज जो मिश्ठान उन्हें पसंद हैं वो वो मिश्ठान है जो दूद से बने होते हैं रबडी का भोग लगाया जाता है अपने और स्थाई मंदिर में जब रामदला विराजमान थे तो रोजाना रबडी का भोग उन्हें लगाया जाता रहा और आज स्थाई मंदिर में हैं तो आज भी उन्हें भोग लगाये जाएगा और यही काम आप लोग अपने घर में भी कर सकते हैं और ये लाइफ दस्वीरे रामदला के दर्शन लाइफ आप देख रहे हैं गर्बग्रे से भारत के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी उतरकदेश के मुख्य मंत्री योगी आदतिनाद संग पचारक मोहन भागवत और यूपी की राज़ेपाल आनंदी बेन पटे प्रान प्रतिष्ठा पूर्ण होई हो गया श्री राम का निवास अब इस विग्रे में जो हमेशा हमेशा के लिए अपने स्थाई मंदिर में विराजमान हो चुका है जीवन्त हो चुका है और जिसकी एक जलत पाने के लिए देशी नहीं पूरी दुनिया से लोग उत्सु चेहरे पे है बाल मुस्कान एक पांच साल के बच्चे की जो मुस्कान होती है उसके भीतर जो एक मर्यादा होती है एक समवेदना होती है और एक तरह का भोलापन होता है उस मुस्कान के साथ उस निश्यल भाव के साथ प्रभू श्री राम जिनोंने अपने पूरे जीवन म कभी सहियम नहीं खोया, कभी मर्यादा नहीं खोई, लोगों को सही रास्ता दिखाया, वो संसकार दिखाया, वो जीवन जिया, जिससे आज भी लोग प्रेणना लेते हैं, और उदाहरण के तौर पर उनके साथ जुड़ते हैं, वही रामलला, वही प्रभूश्रे राम अब समने है, इतना भवे श्रिंगार आप देखिए, किया गया है, दूर दराजदेश विदेशो से भक्तों नेिशध्धभाव से उनके लिए श्रिंगार, अστर शस्थ पूजन भाव से भिजवाए हैं, जिनसे उनका ये भवे श्रिंगार किया गया है, और इस वक्त पठार मं जिनके लिए कहा जा रहा था कि वो अपने हातों से आखों में काजल लगाएंगे एक आइना दिखाएंगे और उसके बाद रामलला को भोग लगाया जाएगा उनको अर्पित किये जाएंगी वो चीजें जो की बाल स्वरूप में मौजूद इश्वर की प्रिये हैं दूर द समाच से भी बहुत से लोग जुड़े हुए हैं आप से जानना चाहेंगे कि अब प्रान प्रतिष्टित हो गया है अब यहाँ पर किस तरह के संसकार जो है वो किये जा रहे हैं कौन से रितिरवाज इस वक्त यहाँ पर चल रहे हैं यह विग्रय जीवन्त है प्रधम लगा कर्के भगवान को भोग लसा चया तो चप्पन भोग भी लगेगा और आच बहुनका पूजना अरचना होगा और शभीराम्भक्त परुष्टिरámजी का दर्सन करेंगे जिस परकार से ऐसे भाव से बिरति करेंगे प्रार्थना करेंगे जिस परकार से मंघलाल करने तो हो जाती हैं इस परकार से सभी राम प्रेमी जितने राम भक्त हैं सब लोग पूजन अर्चना करेंगे और अपने जीवन का मंगल कामना का प्रार्थना करेंगे जी बिलकुल और कल का दिन जब से आम लोग भी इस विग्रे का दर्शन कर पाएंगे और फिलाल गर्बग्रे से ये लाइव तस्वीरे सामने प्रान प्रतिष्टेत होने के बाद संपून श्रिंगार दर्शन सब के सामने हैं और अब धूब दीप नेवेद्य पंच मेवा फ पर होगी बेहत खुब सूरत नजारा इस वक्त आयोध्या के आसमान में आप देख रहे हैं राम की पैड़ी वो जगा जहां सरीयों का किनारा है जहां राम की पैड़ी पर सरीयों की नहर बहती हैं यही पर हम सब लोगों की मौजूद की हैं और यही से हम अपनी अखंड औ के प्रान पतिष्ठा के बाद बहुत की खुबसूरत नजारा इस वक्त राम की पैड़ी पर दो हेलिकॉप्टर्स यहां पर गुलाब की पंखुडियों की बारिश की है राम लला आ गए हैं बहुत दिनों से लोग कह रहे थे कि राम लला आ रहे हैं अब आ गए हैं पुश स्री राम जब अजुध्या में आ रहे थे 14 वर्स बन के आगमन जब हो रहा था सभी अजुध्या वासी जो साहित थे जैसे कि भरत जी कहते हैं कि अगर 14 वर्स के बाद एक भी छड़ एक ही दिन अगर लेट होगा तो मैं अपना प्राण श्याग दूँगा आज वही उत्स अजुध्या में चल रही है राम जोती जलाई जाएगे आज शाम को और उसके लिए बड़ी तैयारी आजुध्या में की गई है घर घर लोग दीप जलाएंगे व्यापारी दीप जलाएंगे और इतना ही नहीं राम की पैड़ी और सर्यूग हाट पर भी लाकों दीपक यहाँ अमिट है और तारीखें बदल सकती है और तिधियां बदल सकती है लेकिन आज की तारीख आज की तिधी कभी बदलेगी नहीं और भगवान आ गये हैं तो एक मंद्र के साथ भगवान को पड़ाम करना चाहूंगा बिल्कुल और उनका खाश रिंगार अगर हम देखे आपको टीवी पर दिख रहा होगा शुरू आप तिलक से ही कर लेते हैं विश्णो जी के अफ़ार रभुश्रे राम इसको कैसे समझाएंगे आप समझे बात को जो स्वेम लक्षमी के सामी हो उनका सिंगार कितना अद्गुत हो सकता है आप सोच सकते हैं जो स्वेम जगत के मालिक हो उनका सिंगार कैसा होगा ये आप सोच सकते हैं ये तो किवल छण मात है कि हम सब का इतना सामर्थ नहीं कि उनको कुछ दे सके फिर भी लोगों ने उन श्रद्दाभाव से बहुत कुछ लोगों ने अर्पित किया है और भविश्य में भी अब लोगों के आने का सिलसला यहाँ बढ़ेगा क्योंकि श्रद्दाभाव सबके अंदर है आज का वो दिन जब हर कोई चाता था उसकी मौझू की हो देगे संभव नहीं है तो कल यानी 23 इस तारिक से लोगों का आना शुरू हो जाएगा श्यामवन श्यामल प्रतिमा है यह और इसकी चर्चा भी हो रही थी कि यह जो नवीम विग्रह है वो श्यामल रंका होगा श्री राम के स्वरूप के जब कल्पना की जाती है और जब इस विग्रह को देखा जाता है इसको कैसे आप समझाएंगे मंत्रो चारण के माध्यम से भी कोई संदर भी अधिया आप व्यक्त करना चाहिए झाल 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 झाल